Hello dear students of class nursery, welcome to Zenith Guru Kids Centre. तो आज के इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, हमारा टॉपिक क्या है आज का, देखो दिख रहा है आपको, Heavy Light की वर्कशीट करेंगे हम, ठीक है। हैवी का मतलब क्या होता है, जो चीज़ भारी होती है, और लाइट का मतलब क्या होगा, जो चीज़ हल्की होगी। तो हमें जैसे हमारे पास ये दो पिक्चर है, ठीक है, तो हमें इन, इन दोनों में ये फाइंड आउट करना है कि कौन सा हैवी होगा और कौन सा लाइटर होगा, ठीक है, कौन सा भारी होता है और कौन सा हल्का होता है। तो जैसे ये आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, लीफ दिख रही है, है ना। लीफ तो लिया ही होगा हाथ में काफी, जब बच-, जब पेड़ से टूट के गिर जाते हैं तो बहुत बच्चे उठा के खेलते भी हैं उससे, ठीक है, माला बनाते हैं जैसे मैंने बनाए हैं बहुत। तो ये है लीफ, जब आप उसको हाथ से उठाओगे तो वो बहुत हल्का होता है, बहुत लाइट वेट का होता है, है ना। और इसी के कंपेयर में अगर आप लैंप देखो तो लैंप क्या होगा, लैंप हैवी होता है, बहुत भारी होता है, है ना, आपके वेट से ज़्यादा भारी नहीं होता। तो इन दोनों में जब आप डिफरेंस करोगे तो कौन सा लाइट होगा और कौन सा हैवी होगा, यही हमें क्या करना है, फाइंड करना है। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, tick the object which is heavier. देखो हैवियर का मतलब क्या है, भारी। टिक हमें किस पे करना है, जो चीज भारी है, ठीक है। सिर्फ जो हम दो चीज कंपेयर करेंगे उनमें से हमें देखना है कि कौन सा लाइट है और कौन सा हैवियर है, ठीक है। तो ये क्या होगा, लाइट होगा, है ना, ये लाइट होगा वेट में और ये हैवियर होगा। तो हमें कौन से वाले पे टिक करना है, हैवियर वाले पे। तो हैवियर क्या है, लैंप है, तो हम इसे इस पे टिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद मैंगो और लीफ, ठीक है, इन दोनों में से कौन सा हैवियर होगा और कौन सा लाइटर होगा। आप मैंगो खाते हो ना मैंगो के सीजन में, तो मैंगो का वेट जो होता है वो लीफ के वेट से भारी होता है, ज्यादा होता है, है ना। तो ऑब्वियस सी बात है ये क्या है, मैंगो हैवियर है, है ना, किसके कंपेयर में, इस लीफ के कंपेयर में। तो हमें हैवियर वाले ऑब्जेक्ट पे टिक करना है तो हम इस पे टिक कर देंगे, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन में ये क्या है, काइट है, है ना, काइट और ये बॉल है। जब आप इन दोनों को कंपेयर करते हो, काइट और बॉल दोनों ही आपने उठाए होंगे, तो किसका वेट ज्यादा होता है, बॉल का, है ना। तो बॉल क्या हो गया, हैवियर हो गया, किससे, काइट से। तो हमें किस पे टिक करना है, हैवियर वाले पे। तो हम किस पे टिक करेंगे, बॉल पे।
ठीक है, ये क्या है? ये काव है। ड्राइंग बहुत ही ज्यादा बेकार है, इसको माइंड मत करना, ठीक है। ये क्या है? काव है। कभी आप इसको गॉड समझने लगो, ये काव है, ठीक है। और ये क्या है? हेन है। तो इन दोनों में से वेट किसका ज्यादा होता है? देखो ये साइज में भी बड़ा होता है काव, है ना। बोर्ड का साइज मत देखना, रियल काव का साइज देखो, वो क्या होता है, हेन से बड़ा होता है, तो ऑब्वियस सी बात है उसका वेट ज्यादा होगा, है ना। तो हैवियर कौन हो गया? काव हो गया। तो हम क्या करेंगे, इसे काव पे टिक कर देंगे, ठीक है। अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर टू। देखो क्वेश्चन नंबर टू क्या है, tick the object which is lighter. ठीक है, हैवियर का मतलब क्या बताया था मैंने, भारी, और लाइटर का मतलब क्या होगा, हल्का, ठीक है, जिसका वेट क्या हो, हल्का हो, जो चीज़ उठाने में आपको बहुत लाइट लगे। जैसे मैंने ये पेन उठाया तो मेरे लिए तो ये बहुत लाइट है, ठीक है, बट जो छोटे-छोटे और बच्चे होंगे उनके लिए थोड़ा सा हैवी हो सकता है, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो हमें वेट के अकॉर्डिंग देखना होता है कि कौन सी चीज़ लाइटर है और कौन सी चीज़ हैवियर है। ओके, सो हमने पिछले वाले क्वेश्चन में हैवियर ऑब्जेक्ट्स को टिक किए थे, है ना, और इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, जो चीज़, जो भी इनमें से लाइटर है, जिनका वेट लाइटर है, उन पे हमें क्या करना है, टिक करना है, है ना। टिक करेंगे तो सबसे पहले कंपेयर करेंगे। देखो इसमें कंपैरिजन वाला तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। वेट के अकॉर्डिंग देखते हैं। एक कार है, है ना, कार का वेट क्या होता है, हल्का होता है कि भारी होता है? हैवियर होता है वो तो, है ना, हैवियर होता है ना, बहुत हैवियर होता है, हमारे वेट का तो डबल ट्रिपल होता है, है ना। तो जो कार का वेट होगा वो क्या होगा, हैवियर होगा, बट हमें टिक किस पे करना है, जो कि लाइटर है, है ना। तो हम क्या कर लेते हैं, क्रॉस कर देते हैं जो भी हैवियर है, ठीक है। इस पे हमने क्या कर दिया, क्रॉस कर दिया। क्यों? बिकॉज कार इज क्या है, हैवियर है, है ना। हैवियर का मतलब क्या होगा, भारी है, आप उसे उठा नहीं सकते, ठीक है, उसका वेट बहुत ज्यादा होता है। उसके बाद पेन है, पेन का वेट क्या होता है, पेन का वेट और इस मार्कर का वेट तो सेम ही होगा। सेम क्या, पेन तो मार्कर से भी लाइटर होता है, हल्का होता है, है ना। तो लाइटर ऑब्जेक्ट्स पे हमें क्या करना है, टिक करना है। सेम कोई भी आपके घर में कोई भी एक की होगी, चाबी होगी, अगर आप उसे उठाते हो तो कितना लाइट वेट का होता है, वो बहुत ही लाइटर होता है ना, हल्का होता है। तो हमें क्या करना है, इस पे लाइटर ऑब्जेक्ट्स पे टिक करना है।
है ना। उसके बाद ये लीफ देखो, लीफ भी लाइटर होता है, जो हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था, है ना। लीफ क्या होता है, लाइटर होता है, इसका वेट बहुत हल्का होता है, है ना। सेम ये क्या है, किसी को पता है ये क्या है? राइनोसोरस है, है ना। तो इसका जो वेट होता है ये भारी होता है, हैवियर होता है ये, है ना। क्या होगा ये, हैवियर होगा। सो हम क्या करेंगे, इस पे क्रॉस कर देंगे, ठीक है। इसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, गेंडा। ओके, उसके बाद जो एरोप्लेन का वेट होगा, एरोप्लेन का वेट भी क्या होगा, हैवी होगा, है ना। तो it is heavier. So heavier objects पे हम क्या कर रहे हैं, क्रॉस लगा रहे हैं, ठीक है। और लाइटर देखो, ये डाइस जो है ये एज कंपेयर टू ये इनके क्या है, लाइटर है, है ना। तो लाइटर ऑब्जेक्ट्स पे हमें क्या करना है, टिक करना है, तो हमने टिक कर दिया। उसके बाद ये कैप है, कैप भी क्या होता है, लाइट होता है, हल्का वेट होता है, ज्यादा भारी नहीं होता वो, है ना। उसके बाद जो ये डंबल होते हैं, जिम वगैरह में जो डंबल होते हैं, उन इन्हें डंबल बोलते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, इनका वेट क्या होता है, हैवी होता है, ये हैवियर होते हैं। तो इस पे हम क्या कर देंगे, क्रॉस कर देंगे, ठीक है। उसके बाद ये इरेजर है, इरेजर तो सबके पास होगा, सबके पास। उसका वेट देखा है कितना सा होता है, वो तो साइज में वो इतना सा होता है, उसका वेट भी क्या होगा, बहुत हल्का होगा, है ना। साइज पे वेट डिपेंड करता है, जितना बड़ा साइज होगा उतना ही वो उस ऑब्जेक्ट्स में क्या होता जाएगा, वो हैवियर होता जाएगा, है ना। तो वो इरेजर क्या होता है, लाइटर होता है। तो हमें क्या करना है, लाइटर ऑब्जेक्ट्स पे टिक करना है, ठीक है। रिवीजन के लिए बता दूं तो हैवियर का मतलब होता है भारी और लाइटर का मतलब यहाँ लिखा है हल्का, ठीक है। लाइटर का क्या मतलब होगा, हल्का। इसको हम वेट के अकॉर्डिंग देखते हैं, ठीक है, किसका वेट कम है, किसका वेट ज्यादा है, ठीक है। अगर मैं इसको बहुत कॉमन सा एक एग्जांपल लूं कि आपके घर में जैसे आपके फादर होंगे, है ना, और जो आप हो, आप अपने आप को देखो और अपने फादर को देखो, आप क्या होगे, अपने फादर से लाइटर होगे और आपके फादर क्या होंगे, हैवियर होंगे। क्यों? क्योंकि उनका वेट ज़्यादा होगा और आपका वेट कम होगा, है ना। मैक्स टू मैक्स मैं मान लूँ कि आपका वेट है ट्वेल्व के जी, ठीक है, ट्वेल्व के जी आपका वेट है और आपके फादर का सिक्सटी फाइव मान लेते हैं, तो ज़्यादा किसका है, आपके फादर का वेट ज़्यादा है, तो वो क्या हो गए, हैवियर हो गए, ठीक है। समझ में आ गया?
हेवियर का मतलब होता है भारी, लाइटर का क्या मतलब होगा? हल्का। वेट के अकॉर्डिंग देखते हैं। तो आई होप हमने इस वीडियो में हैवियर और लाइटर का ऑब्जेक्ट वर्कशीट कर ली, प्रैक्टिस करी हमने सारे क्वेश्चंस की, ठीक है। तो आई होप किसी को कोई डाउट होगा नहीं। अगर फिर भी कोई डाउट है तो वो कमेंट में पूछ सकता है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप लिंक है, उसको टैप करो और अपने WhatsApp Group में ऐड हो जाओ, ठीक है, हमारे साथ। उसके बाद आपको जितने डाउट्स पूछने हैं उतने डाउट्स पूछो, कमेंट भी कर सकते हो, ठीक है। सो आई होप आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड जो चैनल पे नया है वीडियो वो पहली बार देख रहा है तो वो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much, bye bye.